हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव आपका अपने channel pregnancy tips and advice पर स्वागत करती हूँ। अगर आप पहली बार माँ बनी हैं और आपके घर में कोई भी बड़ा बुजुर्ग नहीं है या फिर आप उनसे बहुत ज़्यादा दूर रहती हैं, तो आपको शायद ये पता भी ना हो कि baby boy के private part को खोलना पड़ता है। तो आज के इस video में हम बात करेंगे कि baby boy के private part को कैसे खोलें। मैं इस video में आपको ये भी बताऊंगी कि आप किस उम्र तक baby boy के private part को खोल सकती हैं, तो आप मेरा ये video पूरा जरूर देखें। चलिए बात करते हैं कि बेबी के private part को किस उम्र तक खोला जा सकता है। कई बार आपको शुरुआत में पता नहीं चलता कि आपको बेबी के private part को खोलना पड़ेगा, पर जैसे जैसे उम्र गुजरती है वैसे वैसे बच्चे को टॉयलेट करने में प्रॉब्लम आने लगती है और उसकी वजह से वो अपने यूरिन को होल्ड करने की कोशिश करता है, जिससे किडनी जैसी प्रॉब्लम भी हो सकती है। और अगर यूरिन पास नहीं कर रहे हैं तो ऐसे में शरीर से बहुत सारे वेस्ट प्रोडक्ट नहीं निकल पाते हैं। तो आप अपने बेबी के private part को ज़्यादा से ज़्यादा तीन साल की उम्र तक तो नेचुरली खोल सकती हैं। इसके बाद आपको डॉक्टर की मदद लेनी पड़ेगी और हो सकता है कि आपको ऑपरेशन भी करवाना पड़े। वैसे मैं तो यही कहूंगी कि जैसे ही baby boy की आप मसाज करना शुरू करें वैसे ही आप उसके private part को खोलने की भी कोशिश करें। और अगर आप शुरुआत के छः महीने में उसके private part को खोलने की कोशिश करती हैं तो आप आसानी से उसके private part को खोल पाएंगी। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको बेबी के private part को कैसे खोलना है। तो इसके तीन तरीके होते हैं। एक तो है बेबी को नहलाते वक्त उसमें आपको क्या करना होता है, जब आप बेबी को नहलाने जाएं तो आप अपने साथ किसी और की भी मदद ले लें। वो क्या करेगा, बेबी को पकड़ लेगा और आपको लगभग दो मग गुनगुना पानी लेना है और एक मग से आप एक पतली धार बेबी के private part पर डालें और दूसरे हाथ से बेबी के private part को बहुत हल्के हल्के हाथों से धीमे धीमे ऐसे नीचे करें। एक बात का खास ख्याल रखें कि आपको बहुत जल्दी जल्दी नहीं करना है, क्योंकि इससे आपके बेबी की स्किन फट सकती है और वहां से खून भी निकल सकता है। तो आपको बहुत धीरे धीरे बहुत आराम से करना है और ऊपर से लगातार पानी की एक धार लगातार उस पर डालते रहना है। दूसरा तरीका है, जब आप उसको मसाज करते हैं उस वक्त दो से तीन बूंदें उसके private part की टिप पर डालें और उसके बाद उसके बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से धीमे धीमे आराम आराम से खोलें। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इस बात का खास ख्याल रखें कि आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है, ज़्यादा नहीं खींचना है और आपको बिल्कुल थोड़ा सा खोलना होता है, तो धीरे धीरे हर रोज ऐसे ही करते रहें। तीसरा तरीका जो है उसके लिए शाम के वक्त ही आपको क्या करना है, इसके लिए आपको घर पे बना हुआ काजल चाहिए होता है। तो जैसे मैंने आपको मसाज के लिए बताया, पहले आप दो से तीन बूंदे private part पर डालें, उसके बाद धीरे धीरे खोलें, जल्दबाजी बिल्कुल ना करें। और अगर आपके पास घर का बना हुआ काजल ना हो तो आप उसको ना लगाएं, ऐसे ही छोड़ दें।
लेकिन अगर आपके पास घर का बना हुआ काजल है तो आप उसे उसके खुले हुए हिस्से में लगा दें और इसके बाद उस पर दो बूंद तेल डालकर उसे बंद कर दें और बच्चे को आराम से सोने दें। आपको तीनों तरीके से खोलने के बाद तेल लगाकर प्राइवेट पार्ट को बंद करना है। इससे आपके बेबी का प्राइवेट पार्ट एक महीने के अंदर ही खुल जाएगा, पर आपको ये हर रोज करना होगा। और अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है तो मार्केट में एक क्रीम आती है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। इससे भी आपको हल्का सा बेबी का प्राइवेट पार्ट धीरे धीरे खोलना है और ये क्रीम उसमें लगा देनी है। ऐसा करने से आपके बेबी का प्राइवेट पार्ट 10 से 12 दिन में आराम से खुल जाएगा और इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी होगी। ये जो दवाई मैंने आपको बताई है, मेरे कई फ्रेंड्स ने ट्राई की है और ये बहुत ही अच्छे से काम करती है, तो आप चाहें तो आप इसे यूज़ कर सकती हैं। और उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे, because our channel is your best friend during pregnancy. अगर आपके पास कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।